आज मैं आपसे औषधीय पौधों के बारे में बता रही हूँ, जिसके पत्ते और फूल औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इस फूल और पत्तियों का इस्तेमाल करके आप अपने चेहरे और अपने बालों को सुंदर बना सकते हैं। आज मैं आपसे चार तरह की रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जो आपके स्किन से दाग धब्बे, पिंपल्स हो रहे हैं या फिर घाव भर नहीं रहे हैं, चर्म रोग हो गया है, किसी भी प्रकार की परेशानी है तो आप इस रेमेडी के इस्तेमाल से ठीक कर सकते हैं। आपके बालों का झड़ना बंद हो जाएगा, साथ ही आपके बालों की ग्रोथ बढ़ेगी, आपके बाल लंबे घने खूबसूरत होंगे। और इस रेमेडी का इस्तेमाल करके आप अपने स्किन को चमकदार बना सकते हैं, लाइटन एंड ब्राइटन बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है नोबची के फूल, जिसे हम नाइन ओ क्लॉक फ्लावर भी कहते हैं। इसे ऑफिस फ्लावर भी कहा जाता है।
इस पौधे को लगाना फ्रेंड्स बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान तरीके से आप इस पौधे को लगा सकते हैं और इसका डंठल लगता है। और इस पौधे को आप घर में ज़रूर लगाइए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे सेहत के लिए। और हर डंठल में आपको कली मैं दिखा देती हूँ, देखिए हर डंठल में आपको कली दिखाई दे रहा दे रहा होगा। और इसे अगर आप गमलों में लगा देते हैं ना तो बहुत ही जल्दी ये लग भी जाता है और इसे फूल खिलने भी लगते हैं।
और इसे बोलचाल की भाषा में नौ बजिया या फिर दस बजिया फूल भी कहा जाता है, क्योंकि ये नौ बजे दस बजे के बीच में ही ये फूल खिलता है।
और ऑफिस फ्लावर इसलिए कहा जाता है क्योंकि जिस प्रकार ऑफिस चार से पाँच बजे बंद होता है, उसी प्रकार ये फूल भी चार से पाँच बजे तक में मुरझाने लगता है। और ये कई सारे नामों से भी जाना जाता है। तो फ्रेंड्स आपके क्षेत्र में इसे क्या नाम से पुकारते हैं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा।
इसका कलर देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना प्यारा है। ये गहरे कलर का है और इसकी सबसे खास बात ये है कि ये सब कलर का पाया जाता है। ये लाइट कलर में भी आता है और डार्क कलर में भी आता है। ये हाइब्रिड फूल भी होता है, तो आपको देसी फूल ही लेना है जो छोटे-छोटे साइज का होता है। फ्रेंड्स इसकी मेडिसिनल वैल्यू बहुत ही ज़्यादा है। नोबची का ये घास, ये पौधा हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। इसे घास के श्रेणी में भी रखा जाता है। हमारे स्किन से दाग धब्बों को मिटाने के लिए, कील मुहासों को दूर करने के लिए और हमारे चेहरे में चमक लाने के लिए नोबची का जो ये फूल है इसका पेस्ट बना करके स्किन पर लगाया जाता है, जिससे कि कील मुहासे दूर होते हैं, साथ ही स्किन में चमक आती है।
और इस पेस्ट को अपने चेहरे पर कैसे लगाना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी, जिससे कि आपके स्किन से दाग धब्बे बिल्कुल गायब ही हो जाएंगे।
और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको डंठल से पत्तों को अलग कर लेना है, क्योंकि जितना इसका फूल कारगर है ना उतना ही पत्ता भी इसका कारगर है। आप इसके पत्तों का इस्तेमाल करके अपने बालों को लंबा घना खूबसूरत बना सकते हैं। और इस तरह से देखिए पत्तों को आपको डंठल से अलग कर लेने हैं। फ्रेंड्स अगर आप नोबची के घास को पीस करके अगर इसका रस अपने बालों में लगाते हैं ना तो बालों का झड़ना बिल्कुल ही बंद हो जाता है। लेकिन इसे लगाना कैसे है ये तरीका जानना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस तरह से पत्तों को अलग कर लेंगे।
और इसके बचे हुए डंठल को बिल्कुल भी ना फेंके, आप फिर से इसे गमलों में लगा दें। आप देखेंगे आठ से दस दिन में ही हरे पत्ते निकलने लगेंगे और इससे फूल भी खिलने लगेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है, आप ज़रूर से घर में इसके पौधे को लगाइए। नोबची के पौधों में विटामिन ई होता है जो हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। अगर आपके कम उम्र में ही बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो आप इसके पत्तों का पेस्ट बनाकर अपने बालों की जड़ों में लगाते हैं तो इससे सफ़ेद बाल काले होने लगते हैं। अगर शरीर में किसी प्रकार का चोट या घाव है तो आप इसके पत्तों का पेस्ट बनाकर घाव में लगाते हैं तो वो बहुत ही जल्दी उससे राहत मिलता है, बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। सूजन को ये कम करता है। चर्म रोग अगर है तो उसमें आप इसके पत्तियों का पेस्ट बनाकर लगाते हैं तो उससे भी बहुत ही जल्दी आपको छुटकारा मिल जाता है। तो आपको किस तरह से करना है तो वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है जिससे आपको लाभ मिल सके। तो उखल में देख सकते हैं इसके पत्तियों को अच्छे से कूट लेंगे। आप चाहे तो इसे सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छा इसका जेल फॉर्म सा पेस्ट बनकर के तैयार हो चुका है। हमारे चेहरे पर दाग धब्बे के निशान पड़ जाते हैं, चाहे पिंपल एक्ने के निशान हो या फिर फोड़े फुंसी के हो, तो आप अगर इसका पेस्ट बना करके लगाते हैं तो यकीन मानिए दाग धब्बे बिल्कुल ही गायब हो जाते हैं। अगर आपको चोट या घाव है, घाव नहीं भर रहा है, चर्म रोग है, तो आपको इस तरह से पेस्ट बना लेने हैं, चाहे तो कॉटन की सहायता से या फिर इस तरह से आपको पेस्ट को जहाँ भी घाव है वहाँ पर इस तरह से लगा देने हैं। और देख सकते हैं बिल्कुल जेल फॉर्म सा है और इसे दिन में तीन बार आपको लगाना है। जहाँ भी घाव है, चर्म रोग है या फिर चोट है, सूजन है, लगा देते हैं तो आपको इससे बहुत ही जल्दी राहत मिलेगा। आप देखेंगे सूजन में कमी आएगी और घाव भी भरने लगेगा। अगर आपको अपने बालों में लगाना है तो क्या करें, इसको छन्ने से छान लें ताकि इसका जो भी जूस है वो बाहर निकल जाए। अब आपको इसे डायरेक्ट अपने बालों में नहीं लगाना है, इसमें आपको एक चम्मच ऑयल मिला लेना है। चाहे तो आप कोकोनट ऑयल ले सकते हैं या फिर कैस्टर ऑयल ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेना है और कॉटन की सहायता से स्किन पर लगाना है। एक घंटा रहने के बाद आपको इसे शैम्पू से वॉश कर लेना है। आप देखेंगे आपके बालों का झड़ना बंद हो जाएगा, सफ़ेद बाल काले होंगे। कभी भी बालों में अप्लाई करते हैं तो एक बार पेस्ट ज़रूर कर लें। अगर आपको ईचिंग हो रही है तो आप इसको लगाना बंद कर दें। ये पराया हम सबके घर में होता ही फ्रेंड्स, ये सुंदरता को बढ़ाने के लिए लगाया जाता है, लेकिन पता नहीं होता है कि ये इतना देखने में सुंदर होने के बावजूद इसमें इतने सारे औषधीय गुण हैं जो हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। तो फ्रेंड्स मेरे पास छः से सात फूल हैं तो मैं सबको ही ले रही हूँ। आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं और इसका जूस बना करके आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। नोबची के फूलों में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी। आप इसके फूलों का इस्तेमाल करके कई सारी बीमारियों को दूर भगा सकते हैं, जैसे जलन, सिर दर्द, पाचन संबंधी परेशानी को दूर करता है।
इसके सेवन से डैमेज सेल्स रिपेयर होते हैं। यह बीमारियों से लड़ने में आपकी मदद करता है। और इसे यूज करने से पहले एक बार डॉक्टर से परामर्श ज़रूर कर लें। जूस निकालने के बाद इसे छन्नी से छान लेना है। और देखिए कितना प्यारा इसका जूस निकला है और इसका कलर देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना बेहतरीन है, बिल्कुल नेचुरल कलर, इसमें कोई भी कलर मिक्स नहीं है और कितना खूबसूरत देखने में ये लग रहा है। आप अगर अपने चेहरे में चमक चाहते हैं तो एक चम्मच नोबची के फूलों का जूस ले लें और इसमें शहद मिला करके अपने चेहरे पर लगाएंगे, इससे आपके चेहरे में कसाव आएगा, साथ ही आपकी स्किन में चमक भी आएगी। तो चलिए मैं आपको इसका फेस पैक बनाने के लिए बता देती हूँ। इसके लिए एक चम्मच आपको फूलों का जूस लेना है और इसमें एक छोटी चम्मच आपको डालनी है बेसन की और आधी छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे चावल का आटा और आधा चम्मच आप इसमें चाहे तो शहद भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे दही। सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये आपका फेस पैक बन करके तैयार हो चुका है। ये फेस पैक आपके स्किन से दाग धब्बों को हटाएगा, आपके स्किन में कसाव लाएगा, साथ ही आपके स्किन को लाइटन एंड ब्राइटन करेगा।
लगाने से पहले अपने चेहरे को क्लीन करें, उसके बाद ही लगाएं। अगर गंदे चेहरे पर लगाते हैं तो इससे आपको ईचिंग होगी और आपको परेशानी हो सकती है।
इस तरह से आपको लगाने के बाद सूखने देना है, उसके बाद हल्के हाथों से आपको मसाज करना है और मसाज करते हुए आपको इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है।
और जिसकी सेंसिटिव स्किन है वो एक बार डॉक्टर से परामर्श ज़रूर कर लें। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताएं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी है तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कर दें। बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप देख पाएँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।